गम और गुस्से का इजहार कर शहीदों को दीश रधान जली लखनव जन जर्नलिस्ट असोसियेशन ने केंडल मार्च निकाल कर गम और गुस्से का इजहार किया भारत माता की जय और वंदे मातरम जैसे नारे लगाए न्यूज इन इंडिया के लिए लखनव से सुखपाल सिंग की रिपोर्ट जम्मू के पुल्वामा में कायराना तरीके से किये गए हमले में शहीद हुए 40 सेकंड ज्यादा जवानों को श्रधान जली अरपित करके आखों में गम और गुस्से का इजहार करते हुए लखनव के पत्रकारों के साथ साथ समाज सेवी वकीलों और आम लोगों ने जन जर्नलिस्ट असोसियेशन के बैन अताले विधान भवन के गेट से जीपियो पाक गांधी प्रतिमा तक केंडल मार्च निकाला उपस्थित पत्रकार साथियों ने भारत माता की जय वंदे मातरम पाकिस्तान मुर्दाबाद पाकिस्तान होश में आओके नारों के साथ कम और गुस्से का इजहार किया गांधी प्रतिमा पर शेहिदों को श्रद्धा सुमन अरपित करते हुए अपने संबोधन में राष्ट्रिय अध्यक्ष जन जर्नलिस्ट असोसियेशन कंडूल हुदा साहब में उपस्थित सभी साथियों से भारत माता की एक्ता और अखंता के लिए एक जिठ होने और दे अब यह बंद होना चाहिए और पाकिस्तान को उसी की भाषा में जवाब देना चाहिए जब तक हम लोग हीट का जवार पत्थर से नहीं देंगे इसी प्रकार की कायरता प्रून हरकते करता रहेगा आज आवश्यक्ता है इस बात की देश के जजबे गम और गुस्से को देखते हुए इसको नेस्तना बूद करने की कार्यवाही प्रधान मंत्री को करनी चाहिए जिला अध्यक्ष जीत नारायन कश्यक भारतिय सेना को अपने हिसाब से आतंक्वादियों वा देश विरोधी ताकतों को चुंचुंग कर मारने की चूप देनी चाहिए इससे पूर्व विधान भवन गेत नंबर तीन सेकंड शुरू हुआ पैदल मार्च तिरंगे जंडेवा हाथों में मौन बत्रिया लिए आखों में आसु और गंका माहौल असोसियेशन के साथ ही साथ अन्यकई सिंगठिनोगर राजधानी वासियों ने इस प्रकार के कार्यक्रम से देश के वीर सपूतों को याद करने और उनके परिजनों के साथ हरहाल में खड़े रहने की शपत लिए नगर अध्यक्ष सुरेश कश्यक महा सचिव अमित कश्यक ने भी अपने विचार रहे हैं